नमस्ता, फरेंज आज हम बनाएंगे होममेड, मिल्क मिल या कंडेंस मिल्क कंडेंस मिल्क बहुत अच्छा टेस्ट लाता है कुछ भी अब स्वीट बनाते है उसको और वो बहुत सारे मिठाई में, केक में यूज होता है और चोकलेट में यूज होता है पर उतना ही महिंगा भी होता है पर आज हम उसको बहुत कम सामान में बहुत सस्ते तरीके से और लगभग 10 मिनिट में हम घर पे ही बनाएंगे उतनी ही टेस्टी और उतना ही अच्छी कॉलिटी का हम घर पे बनाएंगे अम मूल का ये मिठाए मेड का डबा है और ये लगभग 400 ग्राम का है और इसकी प्राइज है 106 रुपया तो कंडेस मिल्क भी इसी प्राइज में आता है तो दोनों सेमी होते हैं तो यही हम घर पे बनाएंगे और वो किस तरह से बनाना है वो देखते हैं उससे पहले मेरे चाइनल को सब्सक्राइब करना शेयर करना है कंडेस मिल्क बनाने के लिए हम यहां लेंगे फूल फैट मिल्क मैंने यहां गरम करके थन्दा करके लिए आ है फिर हम लेंगे कॉन फ्लावर यह है मिल्क पावडर दोस टेबल स्पून हम लेंगे शुगर और दोस टेबल स्पून कॉन फ्लावर यह कॉन फ्लावर है उसके बदले आप मैदा भी ले सकते है पर कॉन फ्लावर से अच्छा और टेस्ट भी आता है और इसको हम पहले एक पतिले में दूद गरम करेंगे वैसे तो हमारा दूद गरम किया हुआ है पर उसको अच्छे से गरम करना है आप देख सकते हैं ये 1.500 ml दूद है अब किसे भी कप से एक कप जितना ये दूद है आप उससे माप ले सकते है फिर दूद थुड़ा गरम होने के बाद मैं उसमें 2 स्टेबल स्पून मिल्क पाउडर डाल रहे हूँ फिर मैं डालूँगी शुगर अगर आपको थुड़ा मिठा काम चाहिए पर मिल्क मिठ तो थुड़ा मिठा ही होता है तो 2 स्पून मैंने शुगर डाली है और यहां में 2 स्पून इतना कॉन फ्लावर डालूँगी अगर चाहते हो तो आप एक साथ ही थुड़ा दूसरे कटोरे में दूद लेके ये सब चीजों को मिक्स करके फिर आप इसमें आड़ कर सकते है मैंने डायरकी डाल दिया है और उसको अच्छे से विक्स से में हिलाऊंगी ताकि उसमें कोई भी लंस ना रहे और आप देख सकते हैं मैंने लगबग 5-6 मिनिट उसको कंटिनू हिलाया है तो यह अच्छे से गाड़ा हो गया है और उसका कलर जो भी कंटेंस मिलका होता है उसी तरह से यह कलर आ गया है जैसे जैसे यह थंडा होगा उस तरह से यह गाड़ा होगा यहां मैंने 1500 मिली इतना दूद लिया था तो यह लगबग 200 ग्राम इतना बनके रेडी है अगर आप ज्यादा बनाते हो तो यही कॉंटिटी आप इसी माप का जो भी मेजर मेने लिया है वो माप और आप डबल ले सकते है तो आप देख सकते हैं कितना अच्छे से बनके रेड हो जाएगा है ना असान बहुत काम समय में और बहुत कम सामान में हम यह घर पे ही बना के रख सकते हैं इसको आप अच्छे से एरटेट कंटेनर में फ्रीज में दो से तीन मेने तक स्टोर कर सकते हैं यह खराब नहीं होता मिलते हैं नेक्स वीडियो में बाई-बाई